Hello प्यारे फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम क्लास ट्वेल्थ की बुक विस्टास के पहले लेसन The third Level को हिंदी में ट्रांसलेट करेंगे। The presidents of the Newark Central and the Newark, New Haven and Hartford. तो न्यूयॉर्क सेंट्रल और न्यूयॉर्क और न्यू हेवन और हार्टफोर्ड के जो प्रेसिडेंट्स हैं, rail roads will swear on a stack of time tables that there are only two. वहाँ की रेलवे की सारणियों को देखकर इस बात पर शपथ खाएँगे कि वहाँ केवल दो लेवल हैं, but I say there are three, लेकिन मैं कहूँगा जी नहीं, तीन हैं। Because I have been on the third level of the Grand Central Station, क्योंकि मैंने ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के Third Level को देखा है, मैं वहाँ गया हूँ। यस, जी हाँ, I have taken the obvious step, और मैंने जो सारे समुचित कदम थे ऐसे मसले पर उठाने चाहिए मैंने उठाए हैं। I talk to a psychiatrist friend of mine, मैंने अपने एक मनोचिकित्सक मित्र से भी बात की है, अमंग अदर्स, और दूसरों के अलावा। I told him about the third level at Grand Central Station, और मैंने ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के Third Level के बारे में उसे बताया। एंड he said, उसने कहा, it was a walking dream with fulfilment, ये एक तरह के दिवा स्वप्न की संतुष्टि है। He said I was unhappy, उसने कहा मैं दुखी था। That made my wife kind of mad, इस बात से मेरी पत्नी एक प्रकार की पागल हो गई। बट ही एक्सप्लेन, लेकिन उसने इस तरह का बताया, that he meant, उसका अर्थ है, the modern world is full of insecurity, जो वर्तमान का आधुनिक संसार है ना, वो असुरक्षा से, फियर माने भय से, वार माने युद्ध से, वरी माने चिंता से, and all the rest of it, और बाकी सभी चीज़ों से भरा हुआ है। And that I just want to escape, और मैं यानी कि राइटर इससे बचना चाहता है। वेल, जी हाँ, हु डज not, ऐसा कौन नहीं चाहता। Everybody I know wants to escape, हर आदमी तो दुनिया से भागना चाहता है क्योंकि समस्याओं से भरी है। But they don't wander down into any third level at Grand Central Station, लेकिन वे घूमते घूमते सब लोग आखिर तीसरे तल तक तो नहीं पहुँच पाते हैं। Okay, but that's the reason, यही कारण था। He said, उसने कहा, and my friends all agreed, और मेरे सारे मित्र भी इस बात पर सहमत थे। एवरीथिंग पॉइंट्स टू it, और हर चीज़ इसकी ओर इशारा कर रही थी। दे क्लेम्ड, उन्होंने ऐसा बताया। माई स्टैम्प कलेक्टिंग, जैसा मेरा स्टैम्प कलेक्ट करने का शौक, फॉर एग्जाम्पल, उदाहरण के तौर पर, that's a temporary refuge from reality, एक तरह से वर्तमान की मुश्किल और कठिन परिस्थितियों से या उससे उत्पन्न समस्याओं से थोड़ी देर के लिए भागने का एक बहाना या ज़रिया था। वेल, अच्छा ऐसा हो सकता है, ठीक है, but my grandfather didn't need any refuge from reality, लेकिन मेरे दादाजी को रियलिटी से बाहर भागने की कोई ज़रूरत नहीं थी। Things were pretty nice and peaceful, क्योंकि उस समय वो जो चीज़ें थीं वो अच्छी भी थीं और शांतिपूर्ण थीं। इन हिज डे, उन दिनों में, फ्रॉम ऑल I hear, जो मैं सुनता हूँ, and he started my collection, और उन्होंने मेरा कलेक्शन शुरू किया। इट्स नाइस कलेक्शन टू, बहुत ही अच्छा कलेक्शन था। Blocks of four, practically every US issue, first day covers and so on, सभी तरह के कलेक्शन थे, यूएस का इशू पहले दिन का या उनके कवर का, ये सारे टिकट्स जो थे वो संग्रह उन्होंने आरंभ कराया एंड सो ऑन, ऐसी बहुत सी चीज़ें। President Roosevelt collected stamps too, you know, आपको पता है राष्ट्रपति रूजवेल्ट खुद स्टैम्प कलेक्शन के शौकीन थे। एनीवे हियर्स व्हाट हैपेंड, फिर भी जो कुछ भी वहाँ हुआ। Anyway here's what happened at Grand Central, कुछ भी हो ग्रैंड सेंट्रल पर मेरे साथ ऐसा हुआ। वन नाइट लास्ट समर, एक रात पिछली गर्मी में, I worked late at the office, मैंने ऑफिस में देर तक काम किया। I was in हरी, मैं जल्दी में था, to get up down to my apartment, अपने घर पहुंचने के लिए। So I decided to take the subway from Grand Central, इसलिए मैंने ग्रैंड सेंट्रल का वो सुरंग वाला रास्ता चुना। Because it's faster than the bus, क्योंकि ये बस से जल्दी घर पहुंचाता। नाउ आई डोंट नो, अब मुझे बिल्कुल नहीं पता, why this should have happen to me, ये मेरे साथ ही क्यों हुआ। I am just an ordinary guy name Charlie, मैं तो सिर्फ एक साधारण व्यक्ति था, नाम मेरा चार्ली, थर्टी वन ईयर्स ओल्ड, इकतीस सालों का हूँ। And I was wearing a tan gabardine suit, एक बादामी रंग का मैंने गबर्डिन का सूट पहन रखा था। And a straw hat, straw hat पहना हुआ था। एंड ए फैंसी बैंड, एक शानदार पट्टी बांध रखी थी। I passed a dozen man, मैं दर्जनों लोगों के पास से गुजरा, who look just like me, जो मेरे जैसे ही दिख रहे थे। And I was not trying to escape from anything, और इसीलिए मैं उनसे बचने की कोशिश भी नहीं कर रहा था। I just wanted to get home to Lucia my wife, मैं सिर्फ और सिर्फ अपनी पत्नी लूसिया के पास जल्दी से जल्दी पहुंचना चाहता था। I turn into Grand Central from Vanderbilt Avenue, मैंने वैंडरबिल्ट एवेन्यू से ग्रैंड सेंट्रल में प्रवेश किया। And went down the steps, और सीढ़ियों से नीचे उतरा, टू द फर्स्ट लेवल, पहले लेवल पर। Where you take trains like the twenty century, जहां आपको बीसवीं शताब्दी जैसी ट्रेन्स मिलती हैं। Then I walk down another flight to the second level, अगली सीढ़ियां ली और मैं दूसरे तल पर उतर गया। Where the suburban trains leave from, जहां से उपनगर के लिए ट्रेन्स मिलती हैं। Ducked into an arch doorway heading for the subway and got lost. अब मैं मेहराबदार दरवाजों से घुसते हुए सुरंग में गया और खो गया। That's easy to do, ऐसा करना आसान था। I have been in and out of Grand Central hundreds of time, क्योंकि मैं ग्रैंड सेंट्रल में सैकड़ों बार आया हूँ और गया हूँ। But I am always bumping into new doorways and stairs and corridors, लेकिन हर बार नए नए दरवाज़ों से घुसता हूँ और नई नई जगह से नई नई सीढ़ियों से होते हुए मैं प्रकट हो जाता हूँ, और ऐसा मेरे साथ बार बार हुआ है। Once I got into a tunnel about a mile long, एक बार मैं एक मील लंबी सुरंग में चला गया। एंड केम आउट, बाहर आया, in the lobby of the Roosevelt Hotel, Roosevelt Hotel की लॉबी या प्रतीक्षालय में वेटिंग रूम में निकला। अनदर टाइम, दूसरी बार क्या हुआ, I came up in an office में एक ऐसे ऑफिस में पहुंचा जिसकी बिल्डिंग एंड ऑन 46 स्ट्रीट, 46वीं सड़क पर थी, 3 ब्लॉक्स अवे, 3 ब्लॉक दूर। समटाइम्स आई थिंक, कई बार तो मुझे ऐसा लगता है दोस्तों, Grand Central is growing like a tree, कि ग्रैंड सेंट्रल एक पेड़ की तरह बढ़ रहा है, and pushing out new corridors and staircase like roots, जिसमें नई नई जड़ें, चाहे वो सीढ़ियों के रूप में निकल रही हों या फिर नए नए गलियारों के रूप में निकल रही हों। There's probably a long tunnel that nobody knows about. संभवतः एक बहुत ही लंबी सुरंग है जिसके बारे में कोई नहीं जानता। Feeling its way under the city right now, जो इस शहर के नीचे से बढ़ रही है। On its way to Time Square, Time Square की ओर जा रही है। And maybe another to Central Park, शायद किसी और सेंट्रल पार्क की ओर जा रही हो। एंड मे बी ये भी हो सकता है because for so many people through the years, क्योंकि बहुत से सालों से बहुत से लोगों ने Grand Central has been an exit, उनके लिए ग्रैंड सेंट्रल एक तरह से बाहर निकलने का, निकासी का एक माध्यम रहा है, रास्ता रहा है। अ वे ऑफ एस्केप, बचने का भी मे भी हो सकता है। That's how the tunnel I got into, इसीलिए मैं इस टनल में पहुंच गया हूं। But I never told my psychiatrist friend about that idea, लेकिन मैंने कभी भी अपने उस मनोचिकित्सक मित्र को इस रास्ते के बारे में नहीं बताया। The corridor I was in, जिस गलियारे में मैं था, इन बिगिन एंगलिंग लेफ्ट, बाईं ओर मुड़ने लगी, एंड स्लैंटिंग, और ढलान पर जाने लगी, डाउनवर्ड, नीचे की ओर। एंड आई थॉट, और मैंने सोचा, दैट वाज रॉन्ग, कि शायद ये गलत रास्ता है। But I kept on walking, लेकिन मैं निरंतर चलता रहा। ऑल I could hear, मैं सिर्फ सुन सकता था, वाज द एम्प्टी साउंड खाली आवाज़ ऑफ my own footsteps, केवल अपने ही कदमों की। And I did not pass a soul, और मेरे आसपास से कोई भी व्यक्ति नहीं गुजर रहा था। Then I heard that sort of hollow roar, फिर मैंने अचानक खालीपन की आवाज़ सुनी। Ahead that means open space, जिसका अर्थ था खुला स्थान, एंड पीपल टॉकिंग, और लोगों की बातचीत। The tunnel turn sharp left, अचानक वह सुरंग बाईं ओर मुड़ी। I went down a short flights of stairs, मैं नीचे छोटी सीढ़ियों से उतरा। And came out on the third level at Grand Central Station, और ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के तीसरे तल पर पहुंचा। फॉर जस्ट अ मोमेंट, एक क्षण के लिए, I thought, मुझे लगा, I was back on the second level, कहीं मैं दूसरे तल पर वापस तो नहीं आ गया। But I saw the room was smaller, लेकिन मैंने देखा कमरे छोटे थे। There were fewer tickets window and train gates, train के दरवाजे भी कम थे और टिकट की खिड़कियां भी कम थीं। And the information booth in the centre was wood and old looking, और जो सेंटर में एक इंफॉर्मेशन का बूथ होता है ना, वो लकड़ी का बना था और पुराने लुक में था। And the man in the booth wore a green eye hat, और जो आदमी बैठा था बूथ में वो हरे रंग का नेत्र रक्षक पहना था। And long black sleeve protectors, और लंबे लंबे आस्तीनों के, अ, रक्षक पहने हुए थे। द लाइट्स वेयर डिम, रोशनी मध्यम थी, एंड सॉर्ट ऑफ फ्लिकरिंग, एक तरह की टिमटिमाहट थी उसमें। देन आई सॉ वाई, तब मैंने देखा ऐसा क्यों हुआ। They were open flame gas lights, क्योंकि वे नंगी ज्वाला वाले गैस लैम्प थे। There were brass spittoons on the floor, फर्श पर पीतल के पीकदान थे। And across the station, station के पार, अ ग्लिंट ऑफ लाइट, झिलमिल प्रकाश, कॉट माई आई, मेरी आंख पर पड़ा। A man was pulling a gold watch, एक आदमी सोने की घड़ी निकाल रहा था। फ्रॉम his waste pocket, अपनी जैकेट की जेब से। ही स्नैप्ड, उसने झटके से ओपन द कवर, कवर खोला, उसका ढक्कन खोला घड़ी का। ग्लैंस्ड एट हिज वॉच, अपनी घड़ी की ओर देखा। एंड फ्रॉन्ड, घूरा। ही वोर, उसने पहना हुआ था अ डर्बी हैट, डर्बी का hat, a black four button suit, काले रंग का चार बटनों का सूट, विथ टाइनी लेपल्स, पतली तंग मोड़ी वाला। And he had a big, उसकी एक बड़ी ब्लैक काली काली हैंड लेबर मुस्टैच, साइकिल के हैंडल जैसी मूछें थीं। देन आई लुक्ड अराउंड, तब मैंने चारों ओर देखा, एंड सॉ, और पाया, that everyone in the station was dressed, कि स्टेशन पर सब लोग जो पोशाक पहने थे, लाइक 1890 समथिंग, वो लगभग 1890 के आसपास के समय की थी।
I never saw so many beard, इससे पहले ना तो मैंने कभी इतनी दाढ़ियाँ देखी, साइड बर्स, ना इतने गलमुच्छे देखे, and fancy moustache in my life, और ना ही इतनी शानदार फैशनेबल कभी मूछें देखी। अ वुमेन वॉक्ड इन, एक औरत अंदर आई, through the train gate, train के दरवाजे से। शी वोर, उसने पहन रखा था अ ड्रेस, एक पोशाक, with leg of mutton sleeve, भेड़ की टांगों जैसी आस्तीने वाली, एंड स्कर्ट्स, और स्कर्ट्स पहन रखा था, to the top of her high button shoes, ऊंची एड़ी के जूते पहने हुए थे उनके ऊपर। बैक ऑफ हर, उसके पीछे, out on the tracks, railway track पर, I caught a glimpse of a locomotive, मुझे एक पुराना रेल का इंजन दिखाई दिया, उसकी झलक दिखाई दी। A very small Carrier and Ives, जो करियर और आइव्स का छोटा सा इंजन था, लोकोमोटिव जिसे इंजन कहेंगे, with a funnel shaped stack, जिसकी कीप जैसी चिमनी थी। एंड then I knew, और तब मुझे पता चला कि मैं Third Level पे हूँ दोस्तों। टू मेक श्योर, निश्चित करने के लिए, I walked over to a news boy, मैं न्यूज़पेपर वाले के पास गया, and glanced at the stack of papers at his feet, और उसके पैरों के पास जो ढेर पड़ा था ना पेपरों का, वहाँ मैंने अपनी नज़र डाली। It was the World, paper का नाम था the World, and the World has not been published for years, और ये बहुत सालों से ये पेपर नहीं छपा है। द लीड स्टोरी सेड, जिसकी फ्रंट पेज की जो मुख्य कहानी थी वो कह रही थी समथिंग अबाउट प्रेसिडेंट क्लीवलैंड, जो उस समय के राष्ट्रपति क्लीवलैंड के बारे में खबर छपी थी। I have found that front page since, तभी मुझे वहाँ का फ्रंट पेज भी मिला पेपर का, in the public library files, public library के फाइल्स में। And it was printed June 11 1894, और तब मुझे वो डेट पता चली पेपर की, 11 जून 1894। I turn toward the ticket windows, मैं टिकट विंडो तक आया, नोइंग, जानने के लिए, that here on the third level at the Grand Central, Grand Central के तीसरे लेवल पर, I could buy tickets that would take Lucia and me, कि मैं टिकट खरीद सकता हूँ वहाँ पर जो मुझे ले जा सकता है और मेरी पत्नी को, anywhere in the United States, United States में कहीं भी, वी वांटेड टू गो, जहाँ हम जाना चाहते थे, इन द ईयर 1894, 1894 के उस समय में। And I wanted two tickets, मैं चाहता था दो टिकट गेल्सबर्ग इलिनॉइस, इलिनॉइस में गेल्सबर्ग नाम की जगह पर। Have you ever been there, क्या आप वहाँ कहीं गए हैं? It's a wonderful town still, अभी भी एक बहुत ही खूबसूरत जगह है, ये कस्बा है। With big old frame houses, बड़े बड़े पुराने घर, ह्यूज लॉन्स, बड़े बड़े लोगों के यहाँ लॉन्स थे, एंड ट्रेमेंडस ट्रीज, विशाल पेड़, whose branches meet overhead and roof the streets, जिनकी, अ, ऊंची ऊंची शाखाएं ऊपर तक जाती थी बहुत हमारे सरों के ऊपर, और स्ट्रीट पर छत का काम करती थीं, यानी कि सड़कें पूरी ढकी रहती थी पेड़ों से। एंड इन 1894, 1894 में summer evenings were twice as long, गर्मी की शामें आज से लंबी और हसीन थीं। And people sat out on their lawns, लोग अपने बाहर लॉन्स में बैठते थे। द मैन स्मोकिंग सिगार्स, लोग सिगार पीते थे। एंड टॉकिंग क्वाइटली, और बड़े धीरे धीरे आपस में बातें करते थे। The women waving palm leaf fans, और औरतें हाथ के बने हुए पंखे झुलाती थीं ताड़ के पत्तों के। With the fireflies all around, जुगनू रात में शाम को चारों ओर चमकते थे। इन ए पीसफुल वर्ल्ड, कितनी शानदार और शांत और खूबसूरत वो ज़माना था, वो दुनिया थी। To be back there with the first world war still twenty years off, अभी भी प्रथम विश्व युद्ध में लगभग 20 साल थे। And the world war second over 40 years in the future, और अभी दूसरे विश्व युद्ध में 40 साल रह गए थे। I wanted two tickets for that, और मैं वहाँ के लिए दो टिकट लेना चाहता हूँ। एक फैंटेसी है राइटर की है। Okay, the clerk figured the fare, ticket window पर बैठे क्लर्क ने किराए का अनुमान लगाया। He glanced at my fancy headband, मेरी शानदार टोप की पट्टी की ओर देखा। But he figured the fare, लेकिन किराए का जब उसने अनुमान लगाया। And I had enough for two coach tickets one way, मेरे पास दो टिकट के पैसे तो थे ही। But when I counted out the money, लेकिन जब मैंने पैसों को गिना, एंड लुक्ड अप, ऊपर देखा, the clerk was staring at me, वो व्यक्ति मेरी ओर घूर रहा था। He nodded at the bills, उसने नोटों की ओर इशारा किया। दैट एंट मनी मिस्टर, जनाब ये पैसे नहीं हैं। He said, उसने कहा। And if you are trying to skin me, लेकिन अगर तुम मेरे मुझे धोखा देना चाह रहे हो, you won't get very far, तुम बहुत दूर नहीं जा पाओगे। And he glanced at the cash drawer beside him, और अपने पास जो कैश की दराज थी उसने उसकी ओर नज़र डाली। ऑफ कोर्स, निश्चय ही, the money was old style bills, मैंने वहाँ नोट देखे पुराने समय के पैसे थे। Half again as big as the money we use nowadays, जो नोट हम आजकल यूज़ कर रहे हैं उनके मुकाबले वो बड़े थे, आज के नोट कहीं छोटे थे। एंड डिफरेंट लुकिंग, दिखने में भी डिफरेंट थे। आई टर्न अवे, मैं निकल लिया वहाँ से। गॉट आउट फास्ट, जल्दी से। दैट्स नथिंग नाइस, ये अच्छा नहीं था। अबाउट जेल, जेल जाना। इवन इन 1894, और 1894 में, बाप रे बाप। एंड दैट वाज दैट, बस यही बात थी। I left the same way I came, मैं उसी रास्ते से वापस आया। आई सपोज, मैंने सोचा। नेक्स्ट डे, अगले दिन, ड्यूरिंग लंच आवर, लंच के दौरान, I drew three hundred dollars out of the bank, मैंने बैंक से तीन सौ डॉलर निकाले, नियरली ऑल we had, जितने मेरे पास थे। And bought old style currency, और पुराने समय की करेंसी मैंने खरीदी। That really worried my psychiatrist friend, जो मेरे मनोचिकित्सा मित्र को अच्छा नहीं लगेगा। You can buy old money at almost any coin dealers, आप किसी कॉइन डीलर से पुराना जो करेंसी खरीद सकते हैं। But you have to pay a premium, लेकिन आपको इसका अतिरिक्त पैसा देना होगा। My three hundred dollars bought less than two hundred in old style bills, मेरे तीन सौ डॉलर के वर्तमान के पैसे से उस समय के दो सौ डॉलर मिले। But I did not care, मुझे चिंता नहीं थी। Eggs were thirteen cents a dozen in eighteen ninety four, क्योंकि उस ज़माने में तेरह सेंट के एक दर्जन अंडे मिलते थे। But I have never again found, लेकिन मुझे कभी नहीं मिला द कॉरिडोर, वो गलियारा, दैट लीड्स, जो ले जाता था टू the third level, तीसरे तल पर, at Grand Central Station, Grand Central Station पर। Although I have tried often enough, कई बार कोशिश की, पर्याप्त रूप से कोशिश की। Lucia was pretty worried when I told her all this, जब मैंने ये सब अपनी पत्नी लूसिया को बताया वो भी बहुत चिंतित हुई। And did not want to me look for the third level any more, और वो नहीं चाहती थी मैं तीसरे लेवल की बहुत तलाश करूँ। And after a while I stopped, कुछ समय बाद मैंने इसे रोक भी दिया। I went back to my stamps, एक बार फिर मैं स्टैम्प्स के काम में लग गया, उनका कलेक्शन में। But now we were both looking every weekend, लेकिन अब हम दोनों हर वीकेंड पर थर्ड लेवल की तलाश कर रहे हैं। Because now we have proof that the third level is still there, क्योंकि अब हमारे पास सबूत है कि थर्ड लेवल तीसरा तल है। My friend Sam Venner disappeared, मेरा मित्र सैम वेनर भी गायब हो गया है। नोबडी न्यू वेयर, वो कहाँ है किसी को नहीं मालूम। But I sort of suspected, लेकिन एक प्रकार का मुझे संदेह है। Because Sam's a city boy, वो इसी शहर का लड़का है। And I used to tell him about Galesburg, और मैं उसे गैल्सबर्ग के बारे में बताया करता था। I went to school there, मैं स्कूल गया। एंड ही ऑलवेज सेड, और वो कहता था हमेशा, he like the sound of the place, यहाँ की बातें सुनना उसे बहुत अच्छा लगता है। And that's where he is, और वो वहाँ है, ऑल राइट, वहीं इन 1894 में, अट्ठारह सौ चौरानवे में, बिल्कुल स्वस्थ। बिकॉज वन नाइट, क्योंकि एक रात, fussing with my stamp collection, जब मैं अपने स्टैम्प कलेक्शन को उत्सुकता से देख रहा था, I found, मुझे मिला। वेल, अच्छा, डू यू नो, क्या आप जानते हैं what a first day cover is? First day cover किसे कहते हैं? When a new stamp is issue, जब एक नई स्टैम्प इश्यू होती है, स्टैम्प कलेक्टर्स बाई सम, जो स्टैम्प कलेक्शन करने के शौकीन होते हैं वो कुछ एंड यूज़ देम, और इनका यूज़ करते हैं टू मेल, भेजने के लिए, एनवेलप्स, लिफाफे, टू देमसेल्फ, खुद के लिए, on the very first day of sale, बिक्री के पहले ही दिन। And the post mark proof the date, इस पर लगी हुई मोहर इसकी डेट का प्रूफ होती है। The envelope is called a first day cover, ऐसे एनवेलप को फर्स्ट डे कवर कहते हैं। दे आर नेवर ओपन, ये कभी खोले नहीं जाते। You just put blank paper in the envelope, आप इसमें खाली कागज़ या कोरा कागज़ रख सकते हैं। दैट नाइट, उस रात, among my oldest first day covers, मेरे सबसे पुराने फर्स्ट डे कवर्स जो मेरे पास थे उनमें से, I found one, मुझे मिला एक, that should not have been there, जो वहाँ नहीं होना चाहिए था। बट there it was, लेकिन वहाँ ये मौजूद था। It was there, ये वहाँ इसलिए था because, क्योंकि समवन, किसी ने हैड मेल्ड, ये सेंड किया था, भेजा था, इट टू माई ग्रैंडफादर, मेरे दादाजी को, एट हिज होम, उनके घर पर, गेल्सबर्ग में। That's what the address on the envelope said, जो इस पर लिखा हुआ पता चीख चीख के कह रहा था। And it had been there since July eighteen eighteen ninety four, और ये वहाँ था अठारह जुलाई अठारह सौ चौरानवे से। The post mark showed that, इस पे लगी मोहर ये बता रही थी। Yet I did not remember, फिर भी मुझे याद नहीं, इट एट ऑल, इसके बारे में कुछ भी। The stamp was a six cent, छः सेंट की स्टैम्प थी, डल ब्राउन, भद्दी भूरी, with the picture of President Garfield, राष्ट्रपति गारफील्ड की तस्वीर भी थी इस पर। Naturally when the envelope came to granddad in the mail, प्राकृतिक रूप से जब ये एनवेलप मेरे दादाजी को मेल किया गया होगा, भेजा गया होगा, it went right into his collection, ये उसके कलेक्शन में आ गया होगा, एंड स्टेड देयर, वहाँ रहा होगा, till I took it out and opened it, तब मैंने इसे देखा होगा। The paper inside was not blank, it read, इसके अंदर कागज़ खाली नहीं था, इस पर लिखा हुआ था क्या? Charlie, Charlie, I got to wishing that you were right, मुझे लगने लगा था तुम सही हो। Then I got to believe you were right, तब मुझे पूरा यकीन हो गया तुम सही हो। And Charlie it's true, Charlie ये सच है। I found the third level, मुझे तीसरा तल मिल गया है। I have been here two weeks, दो हफ्ते से हूँ यहाँ। एंड राइट नाउ, ठीक अभी, डाउन द स्ट्रीट, गली में, एट द डेलीज, डेली में, someone is playing a piano, कोई पियानो बजा रहा है। And they are all out on the front porch singing, बाहर पोर्च में सब लोग निकल कर गा रहे हैं। Sing Nellie home and I am invited over for lemonade, और मुझे किसी ने नींबू का शरबत पीने के लिए इनवाइट किया। कम ऑन बैक, वापस आ जाओ। Charlie and Lucia, keep looking till you find the third level, खोजते रहो जब तक तुम्हें थर्ड लेवल नहीं मिल जाता। It's worth it, I believe it, मुझे पूरा विश्वास है वो खोजने लायक है। The note is signed Sam, उस पर सैम के साइन थे। At the stamp and coin store I go to, और वो दुकान के डाक टिकट के सिक्कों की दुकान पर मैं जाता हूँ। आई फाउंड आउट, मुझे पता चला, that Sam bought eight hundred dollars worth of old style currency, आठ सौ डॉलर देकर सैम ने पुरानी करेंसी खरीदी है। That ought to set him up in nice little hay, जिससे वो भूसा खरीदेगा। फीड एंड ग्रेन बिजनेस, और घास फूस और जानवरों को खिलाने वाले चारे के बिजनेस का सामान खरीदेगा। ही ऑलवेज सेड, वो हमेशा कहता था, that's what he really wished he could do, वो यही काम करना चाहता था। And he certainly can't go back to his old business, और अब वो इस तरह से पुराने बिजनेस पर वापस नहीं जा सकता था। Not in Galesburg Illinois in 1894, और कम से कम अठारह सौ चौरानवे के इलिनॉइस Galesburg में तो ये संभव नहीं था। His old business, उसका पुराना बिजनेस। वाई, क्यों? सैम वाज माई साइकाट्रिस्ट, क्योंकि सैम ही तो मेरा मनोचिकित्सक मित्र था। कहानी कैसे लगी और तरीका कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर, सब्सक्राइब। बाय।